राघव चढधा परणीती चोपड़ा की शाही शादी उदयपुर में संपन्न हुई बड़ी चर्चा है इस शादी की कौन-कौन सी रस में कितने शाही शैली में कैसे संपन्न हुई इनके विस्तृत विवरणों का वर्णन लगातार दो-तीन दिनों तक देश की मीडिया विशेशकर न्यूज चैनलों द्वारा भक्ति भाव से किया जाता रहा लेकिन ये सवाल किसी संचार माध्यम ने नहीं पूछा कि 2019 में अपने चुनावी हलफ नामे में अपनी वार्षिक आये दो लाख चालीस हजार रुपए सालाना यानी बीस हजार रुपए महीना घोशित करने वाले खुद को आम आदमी का सबसे बड़ा प्रतिनिधि प्रतीक बताने वाले राघव चड़ा की शादी में 10 करोड रुपए किसने खर्च किये आज से एक हफता पहले एक बहुत बड़े प्रसी दंग्रेजी अकबार में ख़बर चपी कि गौतम गंभीर दिली के सबसे अमीर प्रत्याशी है और रागव चड़ा दिली के सबसे गरीब प्रत्याशी है यह कहा जा सकता है कि ये रकम उसकी फिल्म स्टार पतनी परिनीती ने खर्च की होगी हालां कि ये सफाई कितनी दमदार है इसका अनुमान सहज ही लगाया जा सकता है लेकिन यदि इस सफाई को ही सचमान लिया जाए तो भी यह सवाल प्रासंगिक है कि पिछले नौ सालों से देश में खुद कुवाम आदमी के रूप में प्रचारित कर रहा पूरे देश के नेताओं को भष्टाचारी बता कर कोस रहा व्यक्ती मौका मिलते ही राजाओं महाराजाओं की नकल करने से खुद को रोक क्यों नहीं सका राघव और परिणीती की शादी उनका निजी मामला हो सकता था लेकिन राघव का जीवन सार्वजनिक है और सार्वजनिक जीवन में उसे पहचान ही सिर्फ इसलिए मिली क्योंकि अरविंद केजरीवाल समेत आम आदमी पार्टी के अन्यनेताओं के साथ पिछले नौ सालों से वो साधा जीवन उच्च विचार का राजनीतिक पाखंड करता रहा है पाखंड इसलिए क्योंकि एक राजा के महल को किराय पर लेकर की गई राघव की शादी के शाही जलसे ने राघव और आम आदमी पार्टी के साधा जीवन उच्च विचार का सच देश को बता दिया है